हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज जो वैकेंसी निकल के आ रही है आप यहाँ देख पा रहे होंगे, Central University of Punjab की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रही है, जो कि नॉन टीचिंग पोस्ट में वैकेंसीज आई हुई है। तो पोस्ट इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे शानदार पोस्ट रखे हुए हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसमें देश भर के युवा अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों ही युवा अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम सभी देखने वाले हैं क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहने वाला है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने, एज लिमिट क्या रखी गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है सभी पोस्टों पे, एंड एप्लीकेशन फ़ी कितनी लग रही है, सैलरी आपको क्या देखने को मिलेगा, साथ ही में सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। तो इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं दोस्तों, अगर चैनल पे आप पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वैकेंसी अपडेट आपको टाइम पे मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम सभी, ठीक है। जो वैकेंसीज आई हुई आप यहाँ देख पा रहोगे, पंजाब सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तरफ से निकल के आ रही है, जिसमें काफ़ी अच्छे अच्छे पोस्ट है। आप देख सकते हो टोटल 25 पोस्ट रखे गए हैं, ठीक है, जिसमें से 22 जो पोस्ट है वो एकदम परमानेंट पोस्ट है, एंड जो तीन वैकेंसीज है, तीन पोस्ट है, वो आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर रहने वाली है, ठीक है। तो 22 पोस्ट है वो ये परमानेंट पोस्ट है, आप यहाँ देख सकते हो। आप सभी डिप्टी रजिस्ट्रार की जो वैकेंसीज है, इसमें आपको सैलरी आपको अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ देखने को मिल जाएगा। इसमें टोटल एक वैकेंसीज है यूआर कैंडिडेट के लिए। इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट की वैकेंसीज है, इसमें सैलरी लेवल आपको टेन मिल जाएगा देखने को, छप्पन हज़ार सौ रुपये से आपकी इनिशियल सैलरी होगी, एंड इसमें भी एक वैकेंसीज रखी गई है। सिक्योरिटी ऑफिसर की भी एक वैकेंसीज रखी गई है, इसमें सैलरी आपको चौवालीस हज़ार नौ सौ देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ देख पा रहे होगे काफ़ी शानदार अच्छी वैकेंसीज है। प्राइवेट सेक्रेटरी की भी वैकेंसीज है, इसमें चार वैकेंसीज है, एंड इसी तरीके से प्राइवेट सेक्रेटरी ऑन डिप्यूटेशंस की भी एक वैकेंसीज रखी गई है। स्टेट ऑफिसर्स की भी एक वैकेंसीज है यहाँ पे, नर्सिंग ऑफिसर्स की भी एक वैकेंसी है। पर्सनल असिस्टेंट की यहाँ पे दो वैकेंसी, तीन वैकेंसीज रखी गई है टोटल, एक यूआर कैंडिडेट्स के लिए, एक ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए रखी गई है, ठीक है। उसके बाद हिंदी ट्रांसलेटर की भी एक वैकेंसीज रखी गई है, असिस्टेंट की भी एक वैकेंसीज रखी गई है, जिसमें आपको सैलरी इनिशियल लेवल पे पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये देखने को मिलेगा, ठीक है। सीनियर टेक्नीशियन असिस्टेंट लैब की भी वैकेंसीज रखी गई, इसमें एक वैकेंसीज है, एंड फार्मासिस्ट की भी यहाँ पे एक वैकेंसीज रखी गई है। यहाँ पे इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी अच्छी अच्छी वैकेंसीज है और काफ़ी सारे कैंडिडेट जो होंगे इस वैकेंसी में एलिजिबल होंगे इनमें से काफ़ी सारी वैकेंसीज के लिए। तो आप सभी एक बार ज़रूर इसको देखिएगा अच्छे से, ठीक है। अगली जो वैकेंसीज है स्टैटिकल असिस्टेंट की वैकेंसी, इसमें भी एक वैकेंसी रखी गई है। एंड नेक्स्ट जो वैकेंसीज है अपर डिवीजन क्लर्क की, इसमें आपको सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ देखने को मिल जाएगा, इसमें भी टोटल एक वैकेंसी रखी गई है। एंड लेबोरेटरी असिस्टेंट की भी एक वैकेंसी है, सैलरी इसमें अभी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगा, अपर डिवीज़न क्लर्क के बराबर है पूरी की पूरी सैलरी इसमें पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये। इसमें दो वैकेंसीज रखी गई है। लोअर डिवीज़न क्लर्क में सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है, इसमें आपको ग्यारह नंबर ऑफ वैकेंसीज देखने को मिल जाएगा। इन सभी कैटेगरीज वाइज किस तरीके से वैकेंसी डिवाइडेड है वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। इसमें सैलरी भी ठीक ठाक है, उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये। साथ ही में आपको एक्स्ट्रा अलाउंस जोड़ दोगे तो आपकी इनिशियल सैलरी जो है इसमें पैंतीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी पहुँच जाएगी। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट भी है एंड सैलरी भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से आपको यहाँ पे कुक की वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, जिसमें दो वैकेंसीज आई हुई है। ड्राइवर की भी एक वैकेंसीज है एंड मल्टीटास्किंग स्टाफ की भी इसमें तीन वैकेंसीज रखी गई है। तो इसमें सैलरी भी आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाएगा अठारह हज़ार रुपये। लैबोरेटरी अटेंडेंट की भी एक चार वैकेंसीज रखी गई है, जिसमें सैलरी आपको अठारह हज़ार रुपये देखने को मिल जाएगा एंड लाइब्रेरी अटेंडेंट की भी एक वैकेंसीज है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे अच्छे शानदार वैकेंसीज है। इस वीडियो में आप लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, सभी के सभी के मैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। एंड जो तीन पोस्ट है ये आपकी जो है कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर रहने वाली है, ठीक है, जो कि आपकी प्रोग्रामर की वैकेंसीज रहने वाली, कंप्यूटर प्रोग्रामर की, मेकअप आर्टिस्ट की एंड सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट की वैकेंसीज है, जिसमें टोटल एक एक वैकेंसीज रखी गई है एंड सैलरी भी आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ मेकअप आर्टिस्ट का देख सकते हो, पाँच सौ रुपये पर आवर आपको इसमें देखने को मिलेगा एंड बाकी जो दो पोस्ट है इसमें इकतालीस हज़ार रुपये आपको सैलरी देखने को मिलेगा। ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेगी आपकी, ग्यारह से बारह महीने के लिए ये वैकेंसीज रहने वाली तीन। बाकी जो सभी बाईस वैकेंसीज है ये आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। इसमें ऑल इंडिया के मेल और फीमेल दोनों ही युवा अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आ, इसकी अप्लाई करने की डेट हम सभी देख लें यहाँ पे। इसकी जो डेट रहने वाली है अप्लाई करने की वो 16 तारीख से ही फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। 17 तारीख से सॉरी फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है वो 16 ग्यारह शाम पाँच बजे तक इसमें अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लें हम यहाँ पे, तो इसमें जो एप्लीकेशन फ़ी लगने वाली वो जनरल कैंडिडेट्स के लिए जो है यहाँ पे एंड ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए छः सौ रुपये फॉर्म फीस लगने वाली है, ठीक है। And S C S T womens के लिए एंड पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए जीरो रुपये फॉर्म फीस लगने वाली है। यहाँ पे S C S T reserve category वाले कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फॉर्म फीस नहीं लगने वाला है। और यहाँ एक चीज़ मैं आप सभी को और बता दूँ दोस्तों, अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको अलग अलग पोस्ट पे अलग अलग पेमेंट करनी होगी। जैसे आप दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको टोटल बारह सौ रुपये फॉर्म फीस पे करने होंगे, ठीक है। तो सभी पोस्ट पे यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाली है। तो काफ़ी शानदार वैकेंसीज है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। बाकी हम डिटेल में देख लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन सभी पोस्ट पे क्या रखी गई है। आप यहाँ देख सकते हो जैसे डिप्टी स्टार की जो वैकेंसीज है ग्रुप ए की वैकेंसीज है, इसमें सैलरी आपको इनिशियल पे seventy eight thousand per month देखने को मिल जाएगा। इसमें मास्टर डिग्री मांग गया, साथ ही में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है एंड मास्टर डिग्री कर रखा है आपने तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। आप यहाँ सभी पोस्ट के लिए देख सकते हो। जो भी मेन इंपॉर्टेंट जो पोस्ट है ना, मैं उसके बारे में यहाँ डिस्कस कर लेता हूँ, जिसके लिए मोस्ट ऑफ कैंडिडेट जो होंगे एलिजिबल होंगे, ठीक है। इसमें जो आपकी फर्स्ट निकल के आती है वो आपकी आ, एलडीसी की पोस्ट निकल के आती है, जिसमें मोस्ट ऑफ कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एंड साथ ही में ये आप ग्रुप बी की पर्सनल असिस्टेंट की वैकेंसीज है, इसमें भी मोस्ट ऑफ कैंडिडेट जो होंगे वो एलिजिबल होंगे। इसमें बैचलर डिग्री मांगा गया है, साथ ही में आपको कंप्यूटर टाइपिंग की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास है आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही में टू ईयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। अगर आपने आ, कभी ये पर्सनल असिस्टेंट का वर्क किया होगा ना तो आपके पास एक्सपीरियंस लेटर भी होगा, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आप सभी को, ठीक है। एंड बाकी फार्मासिस्ट की वैकेंसीज के लिए आपके पास जो है टेन प्लस टू होना चाहिए साइंस स्ट्रीम से, साथ ही में टू इयर्स का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए फार्मासिस्ट का, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए जो है बैचलर डिग्री मांग गया, अगर आपने बैचलर डिग्री है आपके पास, साथ ही में टू इयर्स का आपको नॉलेज है, वर्किंग है, कहीं किया हुआ एक्सपीरियंस है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद जो है अपर डिवीजन क्लर्क की हम देख लेते हैं। इसमें केवल और केवल बैचलर डिग्री मांग गया है। बैचलर डिग्री अगर आपने कर रखा है किसी भी स्ट्रीम से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें एज लिमिट जो रखी गई है अठारह से बत्तीस वर्ष रखी गई है। साथ ही में आपको प्रॉपर एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। किसी किसी पोस्ट में यहाँ पे एज लिमिट चालीस वर्ष भी रखी गई है, ठीक है। तो आप यहाँ एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कर लीजिएगा एंड देख लीजिएगा। एंड अपर डिवीजन क्लर्क में जो है टू ईयर्स का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, साथ ही में आपके पास टाइपिंग नॉलेज होनी चाहिए। एंड लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए केवल और केवल tenth class sorry twelfth class pass out मांगा गया है, साथ ही में आपकी टाइपिंग होनी चाहिए थर्टी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में एंड हिंदी में आ, हिंदी में थर्टी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए एंड इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए। साथ ही में आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। इसमें कोई भी अदर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ नहीं मांगा गया, ना ही कोई एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आप इसमें एलिजिबल हो तो ज़रूर अप्लाई करना। सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज भी इसी पोस्ट में है लोअर डिवीजन क्लर्क में। इस वैकेंसी में मोस्ट ऑफ कैंडिडेट्स इस वीडियो को देखने वाले जो होंगे वो एलिजिबल होंगे, तो ज़रूर अप्लाई करना। फॉर्म फीस यहाँ पे ज़्यादा है, जो पे कर सकते हैं वही कैंडिडेट अप्लाई करना, ठीक है। एंड जो भी अप्लाई करेंगे ना, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ आप सभी को, आप इसके फाइनल रिजल्ट तक ज़रूर जाओगे, ठीक है। अगर आपकी मेहनत होगी तो आप इस वैकेंसीज को भी करेक्ट करके लेके जाओगे, क्योंकि इसकी जो कट ऑफ है बहुत ही कम जाने वाली है, क्योंकि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स भी बहुत कम अप्लाई करेंगे, क्योंकि फॉर्म फीस ज़्यादा है। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट रखा हुआ है इन्होंने, जिस वैकेंसी में टाइपिंग टेस्ट होता है तो उसमें नंबर ऑफ़ कैंडिडेट को भी पास ज़्यादा पास करते हैं ज़्यादा और कट ऑफ उसकी एक्चुअल में कम जाती है। ड्राइवर की भी वैकेंसीज है जो कि ग्रुप सी की वैकेंसीज है, इसमें टेंथ क्लास पास मांगा है। अगर आपने टेंथ पास आउट कर रखा है तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। साथ ही में आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए एंड साथ ही में आपको थ्री इयर्स का जो है एटलीस्ट एक्सपीरियंस होना चाहिए ड्राइविंग का, ठीक है। अगले जो वैकेंसीज है मल्टीटास्किंग स्टाफ के ऊपर है, ये इसमें केवल और केवल टेंथ क्लास पास आउट मांगे। अगर आपने दसवीं पास कर रखी है किसी भी कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से मान्यता प्राप्त है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें एज लिमिट जो रखी गई है तीस वर्ष रखी गई है, अठारह से तीस वर्ष। और साथ ही में जो भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे उनको प्रॉपर एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। अगली जो वैकेंसी है लेबोरेटरी अटेंडेंट की वैकेंसी है, इसमें भी टेंथ प्लस टू मांग गया साइंस स्ट्रीम से, अगर आपने कर रखा है किसी भी यूनिवर्सिटी से, सेंट्रल बोर्ड से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। साथ ही में टेंथ प्लस टेंथ पास कर रखा, साथ ही में आपने जो है टू इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस है लेबोरेटरी में, या आपके पास कोई ऐसी डिग्री है, कोर्स किया हुआ है, सर्टिफिकेट्स है, तो अभी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड अगली जो इसमें वैकेंसीज है वो लाइब्रेरी अटेंडेंट की है, इसमें भी आपसे टेंथ प्लस टू मांग गया, साथ ही में आपके पास सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए लाइब्रेरी लाइब्रेरी अटेंडेंट का, ठीक है। तो ये सारी जो पोस्ट है यानी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखी गई थी। कोई भी डाउट आता है तो नीचे आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या पर्सनली मुझे अपने आ, इस पे Instagram पे मैसेज भी कर सकते हो। कोई भी डाउट क्वेरीज हो तो उस पर मुझसे पर्सनली पूछ सकते हो, ठीक है। काफ़ी सारे कैंडिडेट मैसेज करते हैं, उनको प्रॉपर आंसर्स मिलता है। अगर आपके मन में भी कोई ऐसा डाउट है तो आप मुझे मुझसे पूछ सकते हो वहाँ पे। एंड सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लें हम यहाँ पे, इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है वो एग्जामिनेशन बेस पे रहने वाला है, कंप्यूटर एग्जामिनेशन होने वाला है एंड फाइनल मेरिट लिस्ट भी उसी एग्जाम्स के बेस पर तैयार की जाएगी, ठीक है। दो स्टेज में आपका सिलेक्शन होने वाला है। फर्स्ट जो है आपका सीबीटी एग्जाम रहने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहने वाला है। उसके बाद जो सेकंड आपका जो है जिस भी पोस्ट पे जो है टाइपिंग वगैरह रखी गई है या फिर कोई अदर कोर्स मांगा गया है तो उनका टेस्ट होने वाला है। उसके बाद आपकी जो है फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। अगर उस मेरिट लिस्ट को आप कट ऑफ करते हो, क्लियर करते हो, तो फाइनल आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है, ठीक है। तो ये इसका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला था। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया होगा प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स आप सभी के लिए लेके आता रहूँ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।